ये तो आप अच्छे से जानते ही होंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान महिला का हेल्थी रहना नॉर्मल Delivery का सिम्टम्स होता है। यदि महिला प्रेगनेंसी के पूरे समय अपने खान पान, अपनी बॉडी को अच्छे से ध्यान रखती है तो इससे महिला के नॉर्मल Delivery के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब महिला गर्भवती होती है तो उसके मन में नई उम्मीद के साथ बहुत से सवाल होते हैं जो कि शिशु के विकास से जुड़े होने के साथ साथ Delivery से भी जुड़े होते हैं। खासकर जो महिलाएं पहली बार मां बनती हैं उन्हें इस बात की ज़्यादा एक्साइटेड होती है कि उन्हें कैसे पता चलेगा कि शिशु जब जन्म लेने वाला है और उनकी Delivery Normal होगी या Cesarean. तो आइए आज हम आपको ऐसे ही कुछ सिम्टम्स बताने जा रहे हैं जिनसे आपको पता चलेगा कि आपकी नॉर्मल Delivery होगी या नहीं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि नेचुरल तरीके से जब शिशु अपने आप महिला के गर्भाशय से बाहर आता है तो इसे नॉर्मल Delivery कहा जाता है। नॉर्मल Delivery महिला और शिशु दोनों के स्वास्थ्य के लिए बेहतर होती है, लेकिन इसमें महिला को एक बार बहुत दर्द सहन भी करना पड़ता है। कई बार नॉर्मल Delivery के बाद भी महिला को 2-3 टांके लगाए जाते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि नॉर्मल Delivery के सिम्टम्स क्या होते हैं। आपको बता दें कि जब शिशु नीचे की तरफ आने लगता है तो इसके कारण पेल्विक की मसल्स पर दबाव पड़ता है, जिसके कारण ब्लेडर में भी सिकुड़न आ जाती है, जिसके कारण महिला को बार बार यूरिन पास करने की इच्छा होती है। इसके अलावा जैसे जैसे Delivery का समय पास आता है वैसे वैसे अगर महिला को अपने ब्रेस्ट में ज़्यादा भारीपन या सूजन महसूस होती है तो ये भी नॉर्मल Delivery होने का संकेत होता है। cureyen health desk से रिजवान खान की रिपोर्ट।